तो एलोगीवान दिससे सुमेड फॉन डिलनभा टीव पेन्टों हो यह वीडियों काफ ही इंप्वायूस बच्चों के लिए तो यहाँ पर हम लोग लोग के च Laser वाइज वेटेज डिसकस करने वाले तेको हो चैप्टेर वेटेज पता होना काफी उपोटेंट है यहां साथ को पता लग चाता है कि मैं किस और में रों मतलब कि आपको किस और में रों मतलब की हाँ ये chapters में से काफी ज़्यादा questions पूछे जाते हैं तो इसको मुझे पहले complete करना होगा तो इस वीडियो देखने के बाद आपको एक proper flow chart में बता दूँगा कि देखें ये flow chart follow कीजिए and इस flow chart को follow करते हो तो अगर आपको का प्रिपिसन बढ़िया नहीं भी है दिन आप एक अच्छा कासा marks तो score कर ही लोगे first attain में वसे देखें अगर आपको प्रिपिसन बढ़िया नहीं है तो इस टील आपके पास अभी दो महिना टाइम तो है ही अगर मार्ज का एंड में एक्जाम होता भी है तो फिर भी आपके पास टू मन्थ टाइम है लेकिन मैं जै काफी सार वीडियो में बताया था कि आपका जो लाते हो तो एक अच्छा एनाइटी या कोई एक अच्छा ट्रिपल आटी में विट गूड ब्रांच लाइक जो नौन कोर की ब्रांच होते हैं लाइक सीएसी एंड एलेक्ट्रोनिक्स ब्रांच ठीक है तो पहली बढ़ा हो तो सब्सक्राइब एंड नोट्फिकेशन को और जरूर रखेगा ताकि इसके बाद के जो वीडियो से लाइकि फिजिक्स और किमिस्ट्री वह भी आपको मिलते रहें तो देखो मैं क्या किया हूँ हरे कि जो चैप्टर से उनमें कितने सारे को से पूछे जाते हैं जेनरली मतलब यह जो डेटा है ना यह जो डेटा मैं में किया हूँ यह एवरेज डेटा है यह है एवरेज वेटेज फॉर लाश्ट थ्री यहर्स मतलब कि इस पर चैप्टर से इतने को से पूछे जाते हैं मतलब यह जनरल बात करो यह से लाश्ट एक डेटा है मतलब पूछे जाते हैं लाश्ट थ्री यहर्स का अगर पेपर चेक आपको एडेंच किया गया तो देख सकते हैं को ओर्टिनेट जियोमेट्री यानि कि आपका जो सर्केल हो गया पैराबल हो गया एलिप्स हो गया हाइपर बूला हो गया तो इन में से काफी कोसेंज पूछे जाते हैं मतलब कंफर्म होता है तो इस जो टॉपिक है यह जो चैप प्रीबियस करते हो तो तो में एक सी और पहले आपको को ओर्टिनेट जियोमेट्री का जो पॉर्ट्सन है ना उसको कम्प्लिट करना है एंट एक लिएस्ट मतलब चैप्टर्स माना जाता है ठीक है मतलब एकदम से इसी नहीं बोलूंगा लेकिन हां एक के आपकर और है दी नहीं कि लिमिट्स कॉन्टिनेट्य टु एंडिफेशलिट्य बें मूब करना चाहिए अब दुखो प्राब्लम यह है उन बच्चों के साथ जो बच्चे का प्रिपर संद बढ़िया नहीं है तो दो को आप काम कर सकते हो मैं कुछ पूच पूच पर चैप्टर्स मैं बताओंगा मैं इसको क्या करना है वो बताओंगा ठीक है तो अभी आपको लिमिट्स मतलब यहां से पढ़ना है ठीक है तो यह लिमिट्स पर लीजेगा दिन आता है इंटिगरल कैलकुलस अब इन्टिगरल कैलकुलस में सबसे जायते कोश्छंस है एंटिडेशन से पूछे जाते है तो most कूसे से करें में थापिकBLकी Natism से 5000 में spend कीज़ेगा तो दिखो यहां से आप चाहो तो अगर कोई प्रिप्शन बढ़िया नहीं है तो आप indefinite को skip कर सकते हो क्या करनों को मैं बता हूंगा ठीक है तो indefinite integration को आप skip कर सकते हो इसके बाद आता हम लोग का AOD application of derivative application derivative like tangent and normal हो गया maximum minimum हो गया increasing decreasing हो गया तो जितने भी यह चैप्टर से AOD के अंदर जो आते हर एक में सिमत को सेंस काफी आते तो मैं इक सी और definite के बाद आपको AOD को टेच करना है देखो यह definite हो गया AOD हो गया यह 12 की portion है तो hopefully आपका यह इसका preparation बढ़िया हुआ होगा इसके लेकर बढ़िया नहीं है तो आप मतलब कोशिस कीजिए कि इसको जल्दी से जल्दी complete करने का अब देखिए इसके बाद में आता है हम लों का आप ट्रिगनोमेटरी काफी है कि वाष्ट मतलब चैप्टर है यहां पर मतलब काफी को संस पूचे जा सकते यहां से तो की इस order में परना चाहिए तो आपको पहले inverse trigonometry कर लना चाहिए इंवर्स ट्रिगनोमेटरी कर लना चाहिए इसके बाद आपको सलिश्णल जो चैपटर है जहापर आपको मतलब एक्स हो गिया ना उसका सॉलिश्ण निकालनी लिए बनाईते हैं तो अब वह सरकτεर सकते हो अगर प्रिब्यास कोसे रहा करते हो ना तो यहाँ से आप अच्छा कासा से स्कोर कर सकते हो ट्रिग्रों तो काफ़े सारे बच्चे मतलब ट्रिगों में time spent करते हैं तो ट्रिगों में तो time spent आपको करना ही पड़ेगा क्योंकि कुछ confirmed नहीं कि questions के ऐसे पूछा जाएगा तो अगर आपके पास time नहीं है तो आप at least previous year questions कर लीजिए ठीक है तो यह हो गया इसके बाद क्या आता है complex number and quadratic equation अब दिखो यह जो दोनों chapter है ना complex and quadratic यहां से questions कुछ ऐसे पूछे जाते जहाँ पर दोनों चैप्टर के concept apply करना पड़ता है लेकिन हो सकता है concept complex number के apply करना पड़ता है तो generally यहां से दो questions पूछे जाते तो hopefully यहां से एक question तो आप कर ही लोगी अगर आप सिर्फ और सिर्फ previous year questions करोगे तो ठीक है बाकी अब बात करते मैंट्रेस से डिटर्मेंट तो खेर हुआ अगर बोर्ट का ही पराइक कर रहे हो फिर भी यह हो जाते तो अलग से मतलब कोई textbook follow करने का कोई नीट नहीं है मैंट्रेस के लिए आप कोई बोर्ट का फॉलव कर लिए मतलब and previous year questions कर लो जैमेंस का तेना आता है stat and probability तो आप यह चाहो तो skip कर सकते हूं ठीक है तो मैं यहापन नोट कर देता हूं आप जो stat and probability है देखो यहाँ से questions तो आप कर ही लोगे but still मैं आपको बोलूँगा कि यह जो जो chapter मैं यहापन लिख रहा हो ना इसको आप बाद में किचेगा letter ठीक है मतलब यह जो chapter है जो slide में लिखा गया है इसको करने के बाद आपको वो side chapters करना चाहिए ठीक है तो मैं इस slide में मतलब यह है कि इसको बाद में करना होगा फिर आता है हम लोग का 3D geometry ठीक है like plane से काफी question पूचे जाते है तो में 3D में से अब जो plane के जो question है वो काफी कर लिजिए confirm है कि एक question आएगी है पूचे जाते है देन है vector algebra तो vector algebra से मतलब दो को से पूचे जाते है तो इसको भी मतलब बढ़िया से practice कर लिजिए ठीक है तो यह हुआ order देन आता है set relation function अब देखो मैं आपको यह बूलगा कि आप लोग set and relation को आपको skip करना है set and relation function कर लिजिए function काफी मतलब lengthy chapter है and उस पर सम करता है बाद में उतना सा manifest ना कर पाओ तो मैं सिर्फ function आपको अभी complete करना है ठीक है function एक ऐसा chapter है मतलब की हर एक लाइक ट्रीगों का बात करो function chapter को बढ़े से कर लिजिए या पर्मूटेशन कॉमनिशन तो आपको यह skip करना है शेक है P&C skip करना है कि बाइनीबल कर लिजिएगा and sequence and series भी कर लिजिए यासे एक-एक questions पूछे ही जाते हैं then mathematical realizing and differential equation खेर तो यह bonus है तो इसको मैं bonus बोलता हूँ मतलब अगर आप मतलब सिर्फ और सिर्फ बोर्ड लेवल का बुग भी प्राइब करते हो ना तो questions अराम से हो जाएगा तो यहां पर बस बोर्ड का कोई book follow कर लो आप जो बोर्ड से प्राइब करते हो state board, ICC, CBC and PQ कर लो तो इनफ है मतलब आप eight number easily आपको यहां से मिल जाएगा तो इस दोनों chapter को छोड़ना बिलकुल नहीं आपको मतलब एक दिन में ही यह दोनों ही हो जाएगा अब यह सारे complete करने के बाद आप जो chapter यहां पर skip कर रहे हो ना इसको complete करने का मतलब कोशिश केजिए ठीक है तो यह है आपका perfect order Settings यह करना है यह करना है देन यह करना है देन यह करना है पर में पर इक करते हैं ± अबढ़ी जल्दी देखने को नहीं मिलता ओकर यांसी देखिए probability देखिए तो आपको कावी से कुसेंस कावी सरे variety के कुसेंस करने परते हैं तब ही जाकर कि आपको output मिलता है यानि कि efficiency तो इसको आपको बाद नहीं करना है ठीक है तो यह रहाम का complete analysis के आपको कैसे follow करना चाहिए आपका flow chart गया है तो मैं flow chart बता दिया हूँ अगर आप इसी flow chart को follow करते हो upcoming two month में ना तो आपका output जो है मतलब आप अभी जितना marks expect कर रहे हो mathematics में वो और increase कर जाएगा exam के time बड़ तो make sure आपको daily कमजे का मतलब 40 से 50 को से solve करने होगा अगर आपको mathematics में अच्छा score करना है तो प्रैक्टिस प्रैक्टिसी करना आपको को सिस्क्रों के जितना होसे कुछना प्रैक्टिस करें एंड खुद का hand written notes बनाना स्टार्ट कर देजिए ठीक है नेक्स्ट वीडियो फजिक्स और होने वाला है तो make sure आप लोग notification को और जरू रखेगा ताकि वो जो करना होका लाइक में mathematics का जो बता है ओके